आप सभी छात्रों का स्वागत है। तो छात्रों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा 8वीं विषय हिंदी त्रैमासिक परीक्षा सत्र 2022-23 का पेपर देखने वाले हैं। जी हाँ छात्रों, 27 सितंबर 2022 को होने वाले विषय हिंदी का पेपर देखेंगे, जो कि आपको 27 तारीख को बिल्कुल सेम टू सेम देखने को मिल सकता है। इसलिए छात्रों वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। समय देख सकते हो 2 घंटे पूर्णांक है 50 और यह पेपर आपको देखने को मिल सकता है, जिसमें आपको सबसे पहला क्वेश्चन मिलेगा, नीचे लिखे पद्यांशों की सप्रसंग सहित अर्थ लिखिए, है ना। इसमें आपका का क्वेश्चन है, क्वेश्चन पढ़ लो अच्छे से पहले, देख सकते हो आप है। खिले कमल अरुण तरुण प्रभात मुस्कुरा रहा, गगन विकास का नवीन साज यह सजा रहा। चलो बढ़ो समीर शंख है बजा रहा, भविष्य सामने खड़ा प्रशस्त पथ बना रहा। इसके बाद खा है माड़े पानी है नाई गवाए, खलबल खलबल गाना, बिना नहर उपजाए न बांधा, खेत में एको दाना। अपन गोड़ के बांधना छोरे ओला मिलाए मिलाए ठिकाना, आज़ादी है सब विकास के गरम बरोबर होते। जल तो यहाँ पर हम पहले वाले का का उत्तर देख लेते हैं। पहले सप्रसंग सहित अर्थ लिखिए, तो आपके सामने ही उत्तर है ना। तो यहाँ पर है, लिखना है आपको भाई डैश डैश करके शुरू के दो शब्द और आखिरी पंक्ति के 2 से 3 शब्द, है ना। तो खिले कमल डैश डैश पथ बना रहा। फिर संदर्भ डाल के प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक छत्तीसगढ़ भारती के पाठ नई उषा से लिया गया है। इसके कवि श्री सत्यनारायण लाल जी हैं। प्रसंग हो जाएगा, प्रस्तुत पंक्तियों में कवि ने प्रकृति के विविध उपकरणों के माध्यम से नवयुवकों को जगाने एवं प्रगति पथ पर आगे बढ़ने का संदेश दिया है। व्याख्या की बात करें तो कवि कहते हैं कि आज़ादी की नई सुबह मुस्कुरा रही है, चारों ओर खुशियों की लालिमा फैल रही है, उम्मीदों के कमल खिल गए हैं, आकाश जैसे विकास के नए गीत गाने के लिए विभिन्न साजों को सजा रहा है, हवाएं जैसे शंख की मंगल ध्वनि कर रही हैं। अतः हे नवयुवकों, उठो और आगे बढ़ो, तुम्हारे सामने तुम्हारा भविष्य खड़ा हुआ है जो स्वयं तुम्हारा रास्ता बना रहा है। ये आपके काका पहले का उत्तर हो जाएगा। फिर जो खा वाला है इसका उत्तर देखते हैं। तो आपको खा में देखो उत्तर लिखना है, माढ़े पानी हे नाय गवाए डैश डैश बरोबर होते। संदर्भ आ जाएगा, प्रस्तुत पद्यांश को हिंदी के पाठ 8 एक सांस आज़ादी नामक शीर्षक से लिया गया है। इसके कवि डॉक्टर जीवन यदु हैं। प्रसंग, कवि ने आज़ादी को ही विकास का मर्म बताया है। अर्थ, कवि कहते हैं एक स्थान पर ठहरा हुआ जल कल कल गीत नहीं गाता। यहाँ पर ठहरा है, ठीक है, ठहरा हुआ जल कल कल गीत नहीं गाता। बिना नहर के बांध खेतों में एक भी दाना अन्न उपजा नहीं जा सकता। जो व्यक्ति अपने पैरों का बंधन खोलता है उसे ही उसकी मंजिल प्राप्त होती है। आज़ादी ही सभी तरह के विकास का मर्म है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि है सेकेंड। नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कोई पांच तो आपको सभी के सभी तैयार करने हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बिल्कुल सेम टू सेम देखने को मिल सकते हैं और मिल भी जाएंगे। पहला है नई उषा से कवि का क्या तात्पर्य है, तो इसमें आपको देखो उत्तर किया जाएगा, हम आपको उत्तर भी बता देंगे। इसलिए छात्रों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, अभी कभी लाइक कर लो, जितने भी आपके दोस्त हों उन सभी की भी हेल्प हो जाए, इसलिए उनको भी व्हाट्सअप व्हाट्सअप ग्रुप में यह वीडियो शेयर कर दो, है ना। देखो का में आपको उत्तर लिखना है। प्रश्न है नई उषा से कवि क्या क्या तात्पर्य है, उत्तर आएगा उषा कविता में प्रातःकालीन आकाश की पवित्रता के लिए कवि ने उसे राख से लीपा हुआ चौका कहा है। जिस प्रकार चौके की राख से लीपकर पवित्र किया जाता है, उसी प्रकार प्रातःकालीन उषा भी पवित्र है। आकाश की निर्मलता के लिए कवि ने काली सिलजरा से लाल केसर से की जैसे धूल गई हो का प्रयोग किया है, ठीक है। इसके बाद जो आपका खा प्रश्न है यहाँ पर श्रीकांत को, पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। इसके बाद आपका खा है श्रीकांत को कक्षा का मॉनिटर क्यों बनाया गया, इसका उत्तर बताते हैं आपका। श्रीकांत का स्वभाव बहुत ही अच्छा था, सभी शिक्षक उसे पसंद करते थे एवं श्रीकांत को कक्षा के पचासी प्रतिशत लड़कों ने उसके नाम का समर्थन किया, इसलिए श्रीकांत को कक्षा का मॉनिटर बनाया गया, ठीक है। है अब्राहम लिंकन कौन थे, उन्होंने किसे पत्र लिखा, इसका उत्तर बताते हैं आपको। तो आपके सामने है उत्तर। अब्राहम लिंकन अमेरिका के राष्ट्रपति थे, उन्होंने अपने बेटे के शिक्षक को पत्र लिखा था। किसे? अपने बेटा के शिक्षक को। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, की सुंदरता का चित्रण अब्राहम लिंकन ने किस प्रकार किया है ना। आपके घा का उत्तर हो जाएगा प्रकृति की सुंदरता का चित्रण अब्राहम लिंकन ने नीले आसमान में उड़ते आज़ाद पक्षी, सुनहरी धूप में गुनगुनाती मधुमक्खियों और पहाड़ के ढलानों पर खिलखिलाते जंगली फूलों की हंसी के माध्यम से किया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पानीपत का युद्ध कब हुआ था और यह किस किस के बीच हुआ था। चा देख लो, फिर इसका उत्तर हम एक साथ देख लेंगे। पेंटर को देखकर लेखक के मन में क्या भाव उत्पन्न हुआ और अच्छा अचल को रात में नींद क्यों नहीं आई, तो इनके उत्तर देख लेते हैं अभी। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है, पानीपत का युद्ध कब और हुआ और किसके बीच हुआ, तो पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1526 को दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच लड़ा गया था।
फिर जो दूसरा है चार नंबर का, पेंटर को देखकर लेखक के मन में क्या भाव उत्पन्न हुआ? तो पेंटर को देखकर लेखक सोचा करता कि मैं भी बस जीवन भर बोर्ड बनाऊंगा, क्या मस्त जीवन है, बोर्ड बनाओ और दिन भर टाकिज पर रहो। इसके बाद जो क्वेश्चन है, अचल को रात में नींद क्यों नहीं आई? तो अचल को रात में नींद नहीं आई क्योंकि वह सहपाठी लड़कों द्वारा चिढ़ाए जाने के कारण परेशान और दुखी था। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आशा स्पष्ट करने के लिए कि स्कूल जाने के लिए समय पर घर से निकली, तपाक से छींक हुई, रिक्शे वाले ने छींका था, दादी माँ ने आवाज़ लगाई, बिटिया आज स्कूल ना जाओ, सामने की छींक है, है ना। इसका उत्तर देखते हैं और फिर इसके बाद हम मुहावरे का अर्थ और वाक्य प्रयोग करेंगे, सपना टूटना और सीखिया काठी का। तो उत्तर देख लेते हैं। आ, आपके सामने है इसका आशय, उत्तर लिखना। यहाँ इस कथन में संजू के निकलते समय ही रिक्शे वाले की छींक देने पर दादी माँ ने बिटिया संजू को आवाज़ लगाई कि बिटिया आज स्कूल ना जाओ, सामने की छींक है, क्योंकि उनकी दादी का मानना था कहीं निकलते समय यदि कोई छींक दे तो अपशगुन होता है, ऐसे में निकलने पर काम बिगड़ जाते हैं। तो इसे छात्रों आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन आपको आ सकता है। प्रश्न चार है, निम्न मुहावरों का अर्थ बताते हुए वाक्यों में प्रयोग कीजिए। पहला, सपना टूटना, तो यहाँ पर लिखना कोई आकांक्षा आदि पूरी ना होना। उत्तर, इस बार ऑस्ट्रेलिया का विश्व कप जीतने का सपना टूट गया। सिकिया काठी मतलब अर्थ होता है इसका दुबला पतला व्यक्ति जो स्वयं को बलवान समझे, वो तो दुबला पतला पर स्वयं को क्या समझे, बलवान। तो उत्तर आएगा सामू सिंकिया। सिंकिया का मतलब क्या, दुबला। सामू सिंकिया पहलवान था, फिर भी हर झगड़े में आगे दिखाई देता था, देता है। ठीक है, इसके बाद जो प्रश्न है वो देख लेते हैं। मुहावरे के अर्थ के बाद आपके प्रश्न है, विलोम शब्द लिखिए छः, और समास की परिभाषा लिखिए एवं प्रकार लिखिए, फिर पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो इन तीनों के उत्तर देखते हैं। तो विलोम शब्द लिखने हैं आपको, अहित का हित हो जाएगा, अघोष का घोष लिख देना विलोम, अलभ्य का विलोम पूछा गया है तो लभ्य हो जाएगा, बंधन का विलोम मोक्ष हो जाएगा, बचाल का मितभाषी, आकर्षक का विकर्षक और अमृत का विष। इसके बाद समास की परिभाषा एवं प्रकार पूछिए गए हैं, तो लिखना है उत्तर आपको, याद कर लेना आप अच्छे से। दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए एक नवीन व सार्थक शब्द को समास कहते हैं। समास छह प्रकार का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि पर्यायवाची शब्द लिखिए, तो गरीब का पर्यायवाची रंक हो जाएगा, शाह शाह सहन शाह का राजा, नक्शा का प्रतिमूर्ति, मीरा का गाढ़ा सॉरी मोटा का गाढ़ा, साहस का हिम्मती, फिक्र का चिंता और पग का पर्यायवाची पैर हो जाएगा।
तो पर्यायवाची शब्द के बाद आपका प्रश्न है, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मोहनदास की माँ को बरसात के दिनों में अक्सर भूखा क्यों रहना पड़ता था? जहाज में यात्रा करते समय गांधी जी को रात्रि का समय क्यों अच्छा लगता था, है ना? इन दो के उत्तर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपका उत्तर है, मोहनदास की माँ को बरसात के दिनों में अक्सर भूखा क्यों रहना पड़ता था? तो मोहनदास जी की माँ बरसात के दिनों में अक्सर भूखी इसलिए रह जाती थी क्योंकि उन्होंने ऐसा व्रत रखा था कि जो कि जो कि सूर्य को देखने के बाद ही तोड़ा जा सकता है। वहाँ बरसात के कारण कई दिनों तक सूरज नहीं दिखता था, जिसकी वजह से वह कई दिनों तक भूखी रह जाती थी। और फिर जो प्रश्न है, जहाज़ में यात्रा करते समय गांधी जी को रात्रि का समय क्यों अच्छा लगता था? तो जहाज़ में यात्रा करते समय गांधी जी को रात्रि का समय अच्छा लगता था क्योंकि रात का दृश्य उन्हें बहुत भाता था। नीचे नीला पानी, ऊपर टिमटिमाते तारों भरा नीला आकाश, समुद्र की लहरें, चंद्रमा का नर्तन युवक गांधी को भाव विभोर बना देता था। फिर अगला प्रश्न देखते हैं आपका, जो कि है सातवां। सातवां प्रश्न है, अपने बड़े भाई को अपनी पढ़ाई के संबंध में पत्र लिखिए, है ना। पढ़ाई के संबंध में पत्र देख लेते हैं आपका। तो यहाँ पर आपका पत्र है, आपको लिख देना है जहाँ पर भी आप रहते हो उसे वहाँ का नाम पता डाल दीजिएगा, ठीक है। नहीं पता तो रायपुर भी डाल सकते हो, बाकी अपना नाम डाल देना, सो अपना जगह का नाम डाल देना। पेपर आपका सत्ताईस तारीख सत्ताईस सितंबर 2022। आदरणीय भैया सादर प्रणाम। यहाँ का समाचार सकौशल है, आशा करता हूँ कि वहाँ भी आप सब कुशल और मंगलमय होंगे। मुझे यह बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि अभी हुए मासिक टेस्ट में मैंने अपनी कक्षा में सर्वाधिक अंक प्राप्त किए हैं। अब मैं दिन रात मेहनत कर त्रैमासिक की परीक्षाओं की तैयारी कर रहा हूँ। मैं इन परीक्षाओं में भी अव्वल कर आने की पूरी कोशिश करूँगा। मैं पापा, माँ पापा को मेरा प्रणाम कहिएगा। आपके पत्र का इंतजार करूँगा। आपका भाई, जो भी आपका नाम हो डाल दीजिएगा, ठीक है छात्रों। लास्ट क्वेश्चन आपका एक और बचा हुआ है जो कि है निबंध, आपको आएगा ही आएगा। स्वच्छ भारत मिशन पे आ सकता है, व्यायाम का महत्व है, विज्ञान के चमत्कार, या फिर आप एक आध दो और पढ़ लीजिएगा, है ना। तो इसमें आप विज्ञान के चमत्कार आएगा ही आएगा, हमेशा आता है, साल भी आएगा। तो आप विज्ञान के चमत्कार बस को बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिएगा निबंध अपनी गाइड बुक से देख के। बाकी छात्रों ये जो क्वेश्चन थे आपको देखने को मिल सकते हैं बहुत ज़्यादा सेम टू सेम, इसलिए वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। जितने भी दोस्त हैं उन सभी को वीडियो शेयर कर दीजिएगा, व्हाट्सअप इंस्टाग्राम जहाँ पर भी आप शेयर कर सको, ठीक है। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना ऐसी की और वीडियो पाते रहने के लिए। सो धन्यवाद, अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।